नई दिल्ली अतियंत बीशन चकरवाती तूफान चकरवात वीपर जोय में बदल गया है और सोराश्ट कच तठों पर मांडविये जखाओ बंदरगा के निगट होने की उमीद है आसपास के 30 शेत्रों के लिए बारत मौसम विभाग IMD ने औरेंज अलर्ट जारी किया है इसके बीश चकरवात के दर्दनाक चित्र और वीडियो सोशल मीडिया पर फैल रहे हैं जो लोगों को भेवीत कर रहे हैं एक वायरल वीडियो वो बताता है कि एसे चकरवात ने गणपती पुले में समुंद्र को उफान पर डाल दिया है इस बायानक वीडियो में लोग दैशत में भागते हुए दिखाई दे रहे हैं जब तेज लहरें सामने से उठकर पूरे शेत्र को घेर लेती हैं इसलिए बहुत से लोग रेत पर गिर जाते हैं यहां तक कि ये वीडियो बनाने वाला व्यक्ती भी लहरों से गिर जाता है इसमें केमरा नीचे गिर जाता है एक और वीडियो में चकरवात की तबाई दिखाई दी ये वीडियो महराश्टर के एक शहर गणपती पुले से आये हैं धारा 144 तटिय शेत्रों में लागू गुजरात सरकार फिलाल चकरवात के से निपटने की तैयारी में है सुमवार को कज़िले के तटिय गाउं में धारा 144 लागू हो गई है शेत्रों में चकरवात का व्यापक असर होने की आशंका है साथ ही मौसम एजेंसी ने शेत्रों में 15 जून तक मचली पकड़ने पर पूरी तरह से रोक लगाई है राज्य सरकारों को देखबाल करने के लिए सला आए एमडी ने कहा प्रया के तूफान की बयावयता के मदे नजर राज्य सरकारों को कड़ी निजरानी रखने की ज़रूरत है उन्हें अपने शेत्रों में परिस्तित्यों की नियमित निजरानी करने के सला दी जाती है यह जिलादी कारे हैं